Hi everyone, again welcome to Testbook super coaching platform. तो फाइनली आपका कट ऑफ भी अब रिलीज़ हो चुका है। कल इवनिंग में आपका रिजल्ट लग चुका था, आपको आपका रिजल्ट पता चल चुका था कि आपका नेट आया है, कैटेगरी वन में रिजल्ट लगा है, कैटेगरी टू में रिजल्ट लगा है या कैटेगरी थ्री में लगा है ना। इस बार तीन कैटेगरी में आपको दिया गया है रिजल्ट। एक है जेआरएफ, असिस्टेंट प्रोफेसर और ओनली पीएचडी, ठीक है। तो उसका कट ऑफ क्या है आप चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, C S I R NET H R D की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है। एनटीए की वेबसाइट पे ये अवेलेबल नहीं है, C S I R H R D G की वेबसाइट पे कट ऑफ अवेलेबल है। और आपके जो आ, कल का जो रिजल्ट था है ना वो भी अवेलेबल है, जो कल का रिजल्ट आपको आया था जो पीडीएफ फॉर्म के अंदर हो। तो आपको कट ऑफ पे जाना है, यहाँ पे कट ऑफ पे जब क्लिक करोगे तो ये कट ऑफ आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे मेंशन है minimum cut off of percentage of the award of junior research fellowship assistant professor eligible for the admission of the PhD, यानी तीन कैटेगरी के अंदर यहाँ पे आपको ये रिजल्ट दिया गया है। सबसे पहले हम कैटेगरी वन की बात करते हैं जिसमें जेआरएफ, जेआरएफ का केमिकल साइंस की अगर हम बात करें तो जनरल कैटेगरी में fifty point five, fifty point, fifty five point five percent यानी एक सौ ग्यारह मार्क्स पर आपका कट ऑफ लगा है। 55.5% आपको एक मतलब 111 मार्क्स पे आपका कट ऑफ लगा है। ईडब्ल्यूएस की अगर बात करें तो 47.5 यानी 95 मार्क्स पे आपका लगा है, ठीक है। ओबीसी में भी 95 मार्क्स और 96 मार्क्स पे आपका कट ऑफ लगा है जेआरएफ का, ठीक है। एससी कैटेगरी में आओगे 36% यानी 74 के आसपास आपका लगा है। एसटी में 30.7 और पीडब्ल्यूडी के अंदर 25 आपको दिया गया है इन द केमिकल साइंस। वैसे ही लाइफ साइंस के अंदर परसेंटाइल के अंदर आपको दिया गया है, यहाँ पे क्योंकि दो शिफ्ट में एग्जाम हुए थे इस वजह से यहाँ पे परसेंटाइल दिया है। जनरल कैटेगरी के लिए 99.08, ईडब्ल्यूएस के लिए 96.5 और ओबीसी के लिए 96.4, एससी कैटेगरी के लिए 91.7 और एसटी कैटेगरी के लिए 87.8 आपको दिया गया है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर या एलएस की, एलएस की बहुत सारे लोगों का एलएस भी आया है, ठीक है। तो केमिकल साइंस के अंदर 49.5 यानी 100 मार्क्स हम अप्रोक्सीमेट लेकर सकते हैं कि 99.5 मार्क्स पे आपका आ, क्या लगा है, एलएस लगा है जनरल कैटेगरी में। ईडब्ल्यूएस में आएंगे तो 42.5 की बात करोगे तो यह कहीं ना कहीं 92 मार्क्स और आपके 94 मार्क्स के आसपास आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ईडब्ल्यूएस में forty two, forty two percent, forty two point seven percent आपको लगा है। ओबीसी के अंदर 42.9 यानी ये बहुत ही नियर है। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का जो आ, कट ऑफ मार्क्स है बहुत नियर है। एससी की बात करें तो 32.4, एसटी के बाद 27.6 और पीडब्ल्यूडी की 20.5। ये परसेंटेज फॉर्म के अंदर है, इसका डबल कर देना है आपको, इसका डबल कर लेना है, ठीक है। तो ये परसेंटेज फॉर्म में आपको दिया गया है। लाइफ साइंस के अंदर 98.3, 94.4, 93.7, 86, 87.84 और 83.7 और 69.14 ये पर, परसेंटाइल के अंदर आपको दिया है। ये परसेंटेज में आपको दिया है, ये परसेंटाइल के अंदर आपको मेंशन किया गया है। अब थर्ड कैटेगरी जो ओनली पीएचडी वाली है, बहुत सारे एस्पिरेंट का डाउट यही आ रहा है कि सर मेरा रिजल्ट ओनली पीएचडी के अंदर आया है, वहाँ पे पीएचडी में दिखा रहा है, किसी का एलएस प्लस पीएचडी आया है, किसी का तीनों के अंदर आया, यानी जिनका जेआरएफ हुआ है वो एलएस में भी बैठ रहे हैं और ओनली पीएचडी में भी बैठ रहे हैं ना, सभी के अंदर आ रहे हैं। तो जो ओनली पीएचडी में बैठ रहे हैं उनको फेलोशिप नहीं है, ठीक है। असिस्टेंट प्रोफेसर में जो है उनको फेलोशिप नहीं है, तो ये तो आपको लोगों को पता है। बट ओनली पीएचडी वाले बहुत ज़्यादा आ गए हैं। अब क्या कट ऑफ है ओनली पीएचडी का? ओनली पीएचडी वालों का कट ऑफ है, अगर आप जनरल कैटेगरी में हो तो 33% अगर आपके है, 33% आपके मार्क्स है, तो आप ओनली पीएचडी के लिए अप्लीकेबल हो चुके हो। अगर आप ईडब्ल्यूएस, ओबीसी और जनरल कैटेगरी के अंदर आपको 33% मार्क्स आए होंगे तो ठीक है। और अगर आप एसटी कैटेगरी और पीडब्ल्यूडी के अंदर आते हैं, एससी कैटेगरी में आते हैं तो 25% यानी 50 मार्क्स, 50 मार्क्स आपके आते हैं। और एससी कैटेगरी, एसटी कैटेगरी और पीडब्ल्यू में आप बैठ रहे हो तो आपको 25% यानी 50 मार्क्स पे आप हो जाओगे। यहाँ पे 33% यानी कितना हो जा रहा है, 66 मार्क्स के आसपास आपके हो रहे हैं। यानी यहाँ पे हम बोलेंगे कि 66 प्लस जिसको भी हो गए मार्क्स वो एलिजिबल है ओनली पीएचडी के लिए, यानी वो अपनी पीएचडी कर सकता है कोई भी यूनिवर्सिटी से। अगर आपके इंटरव्यू अच्छे हो रहे हैं, मान के चलो आईसर में आपने अप्लाई किया है, एनसीएल में अप्लाई किया, आईटीज में अप्लाई किया और आपका इंटरव्यू अच्छा है, या फिर ऐसा हो सकता है कि आपने only PhD plus GATE qualified किया है, आने वाला गेट एग्जामिनेशन होने वाला है और क्वालिफाइड किया, तो और डबल बेनिफिट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाला है, ठीक है। तो there is no separate cut off of part A, part B, part C, ठीक है। तो यहाँ पे सेपरेट कट ऑफ तो नहीं है कि आपने part A, part B, part C आप देते हो, तीन पार्ट के अंदर आपका पेपर होता है, इसमें कोई सेपरेट कट ऑफ नहीं है। रिजल्ट डेट दी गई है 14 अक्टूबर को आपका रिजल्ट हुआ है भाई, है ना। Rank allotted first to all successful candidate qualifying for the JRF, ठीक है, एज पर लिस्ट आपको दी गई है, जो जेआरएफ हुआ है उसके और रैंकर हो गया ऑब्वियसली, वो तो आपको पता ही है, ठीक है। तो ये सारी दिया है। मिनिमम परसेंटेज आपको दिया है ओनली पीएचडी के लिए 33%, और अगर आप एस टी, एस टी और पीडब्ल्यूडी में आते हो तो 25% थर्ड कैटेगरी के लिए आप एलिजिबल हो चुके हैं, यानी ओनली पीएचडी के लिए एलिजिबल, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको दी गई है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। जिनको जेआरएफ हो रहा है उनको तो फेलोशिप मिलने वाली है, ठीक है, पर जिनका एलएस और ओनली पीएचडी वाला है वो पीएचडी में एडमिशन ले सकते हैं। हो सकता है कि उनको इंस्टीट्यूट फेलोशिप मिल सकते हैं, बट सीएसआर प्रोवाइड नहीं कराएगा, इंस्टीट्यूट फेलोशिप मिल सकती है। तो गेट प्लस एल एस वालों को इंस्टीट्यूट फेलोशिप प्रोवाइड की जाती है अगर गेट आपका इंक्लूड है, ऑलरेडी आपने गेट क्वालिफाइड किया है मान के चलो ट्वेंटी फोर के अंदर, तो आप वो गेट प्लस एल एस का इसकी बेस पर हम इंस्टीट्यूट फेलो भी ले सकते हैं। तो ये सब इंपॉर्टेंट मैंने अपडेट आपको बता दिया कट ऑफ के रिगार्डिंग, ठीक है। कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पुट कर सकते हैं। हम सबसे पहले आपके लिए वीडियो बनाते हैं इसलिए कि आप अनस्टेबल ना हो, ठीक है। तो ओनली पीएचडी वाले अनस्टेबल ना हो, हमें प्रिपरेशन करती रहनी है और उसकी बेस पर, ओनली पीएचडी के बेस पर जहाँ जहाँ आपको पीएचडी मिल सकता है वहाँ आपको इंटरव्यू ज़रूर देना है, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि सेशन आपको पसंद आया होगा। सेशन अच्छा लगा और वैल्यूबल लगा तो लाइक ज़रूर करिएगा, अपनी प्रेजेंटी ज़रूर लगाइएगा, ठीक है। जिंदा है इसकी निशानी ज़रूर दिएगा, है ना, जिंदा है। वो शाहरुख खान का डायलॉग सुना ना आपने कि आप जिंदा हो तो आपको प्रेजेंट करना पड़ता है उस चीज़ को। तो आप जिंदा है तो आप बताइए कि हमें और आने वाले एग्जामिनेशन में और अच्छे से हम क्वालिफाइड करेंगे, ठीक है। जिनके मार्क्स कमाए डरना नहीं है, आने वाले एग्जामिनेशन में और अच्छे से परफॉर्म करेंगे और हो सकता है कि आप रैंकर के अंदर आ जाओ। जिनका एल एस आया वो जे आर एफ में चले जाए, जिनका ओनली पी एच डी आ जाए वो जे आर एफ में चले जाए। तो यही होता है, कम मार्क्स से स्टार्ट होता है और जे आर एफ तक जाते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम लिंक मिल जाएगी, वहाँ से भी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं, मिलते हैं अगले सेशन के अंदर। Thank you so much, happy learning, अपना ख्याल ज़रूर रखिए, बाय बाय, टेक केयर।